आपके साथ इक लिए श्राटी और आज सिलसला बजार उका में एक बाए फिर से लेकर आगया आप सब के लिए यहाँ पर कमूर्टी बजार का अपडेट जानेंगे कि आज सुबह कमूर्टी बजार कैसा खुलता हूँ नजर आ रहा है और उस पर रूपा जी की क्या रहा है सोने और चांदी से तो आज देख रहे हैं कि सोना अटारसो डॉलर पर कारवबा करता हूँ नजर आ रहा है और नजर आ रहा है दरसल डॉलर में एक हलकी कमजोरी देखने को मिली ती और जो यूएस ट्रेजरी इंगल है जो 10 साल वाले अमेरिकी बॉर्ण है उनके अंदर एक हलकी नर्मी देखने को मिली है जिसकी वज़ा से सोने चांदी कीमतों को एक हलका सपोर्ट मिलता हो नजर आ रहा है और उसी नति आपको पता ते कि कच्छी तेल की जो इंवेंटरी थी पहले時 सप्लाई कमबता जाड़ी और अब है यह खच्छी तेल कि कीमतों में एक नर्मी देखने को मिली है तो आज सोने चांदी कच्छा तेल और बेस में टस्मिक्या करके चलना सही रहेगा आईए जान लेते हैं रूपा जी से रूपा जी बहुत बहुत स्वाथ आप मागराम सीवी पर रूपा जी देख रहे हैं कि सोने चांदी एक फिर से अच्छे रैवल्स पर कारवा करते हैं नजर आ रहे हैं कल के मुकावले सोने एक फिर से 800 डॉलर पर पहुंचा है अब आपको यहां से क्या लगता है क्या सोने चांदी में उठावा टक का मौल ऐसी जारी रहेगा या फिर कहीं पर एक स्टेबिलिटी भी देखने को मिलेगी सोने और चांदी के अदर अभी फिलाल जो है एक रेंज जो है वो देखने को मिल रही है सोना ना तो 1800 डॉलर तो पर सस्टेइन कर पा रहा है और ना ही 1800 डॉलर के अगर देखा जाए तो सोना एक रेंज में कारोबार करता हुआ दिखाई देरा 47,800 से लेकर 48,000 की रेंज में गुमता हुआ दिखाई देरा तो मुझे लगते है कि अभी फिलाल इसमें बाय ओन डिप की स्ट्रेजी लेकर चलना चीए आगे आने वाले दिनों में सोने के अं साइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है तो मुझे लगते है कि सोना और चांदी दोनों ही हरी सीजन की मांग के चलते हैं अपसाइड मोमेंटम में जा सकते हैं आज अगर गिरावट के अंदर 47,800 के आसपास भी मिले गायदे के अंदर तो बाई किया जा सकता है वहीं चांद कि बात करें तो चांदी भी 66,000 तक ऊपर जाती भी नजर आ सकती है यह से रुपाजी देख रही कि कच्छे तेल की कीमते भी काफी जादा फिसलती भी नजर आ रही है आपको क्या लग रहा है क्या कच्छे तेल में प्रॉफिट बुकिंग अभी और बंती भी नजर आ प्रॉफिट बुकिंग अभी हुई है जिसके चलते कच्छा तेल फिसलता हुआ नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है आज भी डॉमेस्टिक मार्केट में दो फिसलत तक लूड़का हुआ है और इंटरनेशन मार्केट के अंदर 81 डॉलर के आसपास कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है और अगर इसी तरीके से मुझे लगते है कि ये वाला वीक थोड़ा सा प्रेशर वाला रह सकता है अगर 80 डॉलर अब यहाँ पर WTI के लिए एहम सपोर्ट रहेगा अगर उसको ब्रेक कर देता है तो फिर है तो मुझे लगते कि अभी और ज्यादा गिरावट आ सकती है तो इसके अंदर अभी फिलाल इंटरडे प्रोस्पेक्टिव से शोटर्म स्ट्रेगी सेलिंग की जा सकती है लेकिन लोंग टर्म पॉइंट अभी भी कच्छे तेल में निचले सवर पर खरदारी करके चलना Roth ऑसे इसके अंदर लगातार प्रेशर बनता हुआ दिखाई दे रहा है और कहीं कि युक के अंदर कारो का प्रोडक्शन वो गिरा है तो जब से यह data update हुआ है तब से इसके अंदर लगाता प्रेशर बनता हुआ दिखाई दे रहा है और कहीं न कहीं demand कम होने के expectation के चलते base metals लोड़कते हुए दिखाई दिखाई दिये हैं और जिसके चलते दबाव बन सकता है 720 के आसपास एक बर copper support लेता हुआ दिखाई दे सकता है जिस वहाँ परवाप्ति से एक fresh buying initiative होते हुए दिखाई दे सकते हैं जिंक की बात करें तो जिंक भी 270 तक एक बार नीचे लुड़क सकता है 278 से लेकर उपर में 282 की range फिलाल जिंक भी दिखाई दे रही है लेकिन long term strategy अभी भी buy on dip की रखनी चीए नीचले स्थरों पर खरगारी की दनीती लेकर चला जा सकते हैं जी इससे रूपा जी देख रहे हैं natural gas की जो कीमते हैं आज international market में हलकी सी correction के साथ trade कर ली है लेकिन अब देख रहे है कि सर्दियां का मौसम भी आ गया है आपको क्या लग रहा है कि सर्दियों में natural gas की demand अब जादा बढ़ती ही नजर आएगी और जैसे कि पहले हम koila संकट देख रहे हैं बिजली संकट है ऐसे वक्त में natural gas की कीमते record हाई पर जा सकती है अब भी तो फिलाल जो है natural gas आज भी profit booking के अंदर है दो फीसद आज भी लुड़की हुई है तो मुझे लगता ही कि थोड़ा सा बजार जो है अभी dip में एक बर देखा जाए तो 440-438 के आसपस आ सकता है इसके नवंबर वायदा और उपर में 460 के उपर की अगर sustainability रहती है तो 480 तक उपर जा सकता है अभी फिलाल एक range में दिखाई दे रहा है लेकिन जिस तरीके से scenario बनता हुआ नजर आ रहा हो सकता है आपको आने वाले दिनों में आगे देजी देखने को मिले लेकिन उससे पहले एक बर 420 तर नीचे जा सकता है मुझे लगता है कि वहाँ पर एक बर फिर से fresh buying आ सकती है ओवरल ट्रेंड तो positive है अभी आने वाले दिनों में demand factors हावी हो सकता है जिसके चलते कीमतों के अंदर तेजी देखने को मिल सकती है जी रूपजी जाना चाहेंगे आपसे आज इंट्रेडे के लिए non-agree में topics क्या रहेंगे जिनके अंदर मुनाफ़ा कमा के चला जा सकता है अगर आज इंट्रेडे की बात करें तो इंट्रेडे में आज देखा जाए तो non-agree commodities में सभी के आज सकते हैं लेकिन ज्यादा लंबा पुजिशने में अपनी खड़ी ना करें मुझे लगता है कि आने वाले दिनों में तेजी बन सकती है तो इंट्रेडे प्रोस्पाक्टिव से कच्छे देल में सेल करके चल सकते हैं और शुट्मुर्क विकवाली जो है बेस में भी दे झाल करें में सकते हैं